Sequences and Series Class 11th NCRT Exercise 9.2 Arthematic Progression की Exercise यह है Arthematic Series की तो इसमें First Problem देखते हैं इसमें क्या करना है First Problem में Find the Sum of Odd Integers from 1 to 2001 From 1 यान कि First Number क्या होगा 1 और Last Number क्या होगा 2001 तो यहाँ पर निकालना है Sum of Odd Integers तो पहला Odd Number 1 हो गया Next Term क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा उसके बाद 5 हो जाएगा उसके बाद 7 हो जाएगा इस तरीके से यह Series बन जाएगी कहां तक 2001 तक इसका हमको Sum निकालना है देखिए First Term क्या हो गया इस Series में First Term यह हो गया A equals 1 Common Difference क्या होगा यहाँ पर Common Difference हो जाएगा यहाँ पर 2 क्योंकि 1 में 2 जोडने पर 3 आएगा सारे Term आजाएगे प्रिवेस Term में 2 जोडने से Odd Terms तो D क्या हो गया 2 अब हमको क्या चाहिए अब हमको Sum निकालना है Sum of Series N Terms यह क्या होता है यह होता है N by 2 A plus L L क्या है यहाँ पर L है यहाँ पर Last Term है तो यहाँ पर देखिए Last Term पता है First Term पता है Total Number of Terms पता होने चीज़ Series में तो हम कैसे निकाल सकते हैं यहाँ पर देखिए Last Term पता है Last Term suppose Nth Term है यानि कि Total Number of Terms अगर N है Series में तो Last Term क्या हो जाएगा A plus N minus 1 into D यानि कि 2001 equals A की value 1 है plus N minus 1 D की value 2 है इसको solve कर लें तो यहाँ जाएगा 2000 equals 2 N minus 1 तो यहाँ से देखिए N minus 1 की आजाएगा 1000 तो N की value आजाएगी 1001 तो Total Number of Terms कितने है Series में 1001 अब देखिए यहाँ पे N की value क्या रख देंगे 1000 1 divided by 2 First term 1 Last term 2,001 तो यह हो जाएगा आपका 1001 divided by 2 into 2002 यानि कि आजाएगा 1001 into 1001 यह आजाएगा 1002,001 multiply करने पे अब देखिए second problem देखिए इसमें क्या करना है find a sum यहाँ पे भी sum निकालना है of all natural numbers lying between 100 and 1000 which are multiple of 5 5 का multiple होना थी यह और 100 और 1000 के बीच में होना थी यह तो यानि कि first number क्या हो जाएगा इसका second problem में first term हो जाएगा 105 second term क्या हो जाएगा 105 add करते जाएगे तो 5 का multiple में कहां तक आएगे यह number last term क्या हो जाएगा 995 क्योंकि इनके बीच में numbers हमको निकालना है इनको include नहीं करना है इनका sum निकालना है तो देखें यहाँ पे first term हो गया 105 common difference हो गया यहाँ पे 5 अब यहाँ पे क्या करना है sum निकालना है sum of n terms क्या होता है यह हो जाएगा n by 2 first term plus last term यहाँ पे भी last term पता है हमको last term क्या है last term 995 है इसको हम लिख सकते हैं का total number of terms n है series में तो लिख सकते हैं a plus n minus 1 into d यानिकी 995 equals 105 plus n minus 1 into 5 तो इसको हमको solve करना रहा है हम 5 से divide करते यह आजाएगा 199 equals 21 plus n minus 1 means 20 plus n तो n की value क्या जाएगी यह आजाएगी 199 minus 20 यह आजाएगा 179 यह n की value होगा यहाँ पे हम put कर दें तो यह आजाएगा 179 by 2 a की value है 105 और l की value है 995 इसको हम solve कर सकते 179 by 2 into 1100 यह आजाएगा 179 into 550 यह आजाएगा 98450 इसको आजाएगा